ये कहानी आज मैं आपको सुना रहा हूँ, specially उन पैरेंट्स को और उन लोगों को जो सिर्फ कमपैरिजन करके लोगों को मार देते हैं, लोगों की विनर कैपिबिलिटी को खतम गर देते हैं, अब दिहान से सुनियेगा उस कहानी को, और उसके बाद कमपैरिजन करना बंद कर दो गए, एक फीमेल डोग और एक फीमेल एलिफेंट, दुनों बहुत अच्छे दोस्त थे, वो दुनों साथ में ही प्रेगनेंट हो गए, दुनों, अब हुआ कुछ यूँ कि तीन महीने बाद ही, फीमेल डोग ने छे बच्चे दे दिया, फीमेल एलिफेंट ने कुछ नहीं दिया, फिर छे महीने बाद उसी फीमेल डोग ने बारा तेरा बच्चे और दे दिया, फिर छे महीने बाद उसने छे साथ बच्चे और दे दिया, तो इस तरह से दो साल के अंदर उस female dog ने कम से कम दो दर्जन से जाधा बच्चे पैदा कर दिया लेकिन उस female elephant ने कुछ पैदा नहीं किया तो female dog जाती है अपनी best friend के पास female elephant के पास पूछती है कि भई तू seriously pregnant है क्या दो साल में मैंने यहाँ पर दो दर्जन से जाधा बच्चे दे दिये तेरा एक बच्चा नहीं निकला तो सही में pregnant है गया उसके बाद जो female elephant ने जवाब दिया वो जवाब सब comparison करने वालों को सुनना चाहिए उस female elephant ने उस female dog को का देख आज मैं तुझे एक बात बताती हूँ जो तुझे जानने की जरूरत है तो उसने बोला क्या तो female elephant कहती है कि इस पेट में जो बच्चा है न वो पपी नहीं है जब ये पैदा होगा न और अर्थ पे गिरेगा धर्ती फील करेगी उसको जब मेरा बच्चा निकलेगा न लोग respect करेंगे रस्ता छोड़ेंगे हाथी पैदा हो रहा है पपी नहीं और जब हाथी पैदा करते हैं वक्त लगता है मतलब समझी है मतलब ये है कि जिस वक्त आपके पास कोई आए अरे मेरा तो जेई में हो गया तेरा क्या हुआ अरे शर्मा जी के लड़के का जेई में हो गया तेरा क्या हुआ अरे वर्मा जी के लड़के का नीट में हो गया तेरा क्या हुआ उनको बोलना हाथी का बच्चा पैदा कर रहा हूं वक्त लगता है समझीए comparison करना बंद कर दीजिए आपका बच्चा और अगर आप खुद सुन रहे हैं as a student आप unique है, आप winner है आप champion है पाचों उगलिया बराबर नहीं होती हर किसी के पास आपके जैसी capability नहीं है, so वक्त लगेगा, लेकिन अगर आपने अपने आपे भरोसा रखा आप champion की तरह बाहर निकलोगे